नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Career Point पर। जो भी साथी रेलवे एग्जाम्स की तैयारी करें, railway NTPC level one, group D, SSC exams की तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल, सीपीओ किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी के लिए सामान्य विज्ञान का पार्ट नंबर ट्वेंटी वन लेकर आए हैं। आज के इस टेस्ट के अंदर हमने General Science के टॉप फोर्टी क्वेश्चन रखे जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने एग्जाम को 2019 में अच्छे स्कोर के साथ क्रैक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो है फ़ायदा हो सके। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आप लोगों के लिए डेली यहाँ पर दो Live Class gs के लिए कराते हैं और एक क्लास जो है general awareness के लिए कराते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी फ्रेंड्स, जो पहली क्लास है हमारी gs की मॉर्निंग के अंदर छः बजे लगती है और जो अगली gs की क्लास होती है शाम को सात बजे लगती है और general awareness की क्लास दोपहर एक बजे लगती है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि हम जो भी क्लास लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे और सबसे पहले आप लोग टेस्ट का फ़ायदा उठा सकें। अगर आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अपने एग्जाम की यहाँ पर तैयारी कर सकें। हमारे आंसर देने से प्रत्येक साथी जो है पहले आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में और हमें कमेंट करके बताइएगा कितने क्वेश्चन यहाँ पर आपके जो है राइट रहते हैं और कितने क्वेश्चन यहाँ पर आपके रॉन्ग रहते हैं, सभी बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए फ्रेंड्स, आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ का पावर फैक्टर होता है, बताइएगा कितना होता है। जी कितना होता है? एक होता है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बताइएगा एक शाकाहारी को अपने शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से मिल सकता है? एक शाकाहारी को अपने शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से मिल सकता है? चलिए देखिएगा फ्रेंड्स, सोयाबीन से मिल सकता है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बीसीजी टीके के किस रोग के विरोध में लगाया जाता है, बताइएगा। जी बिल्कुल देखिएगा, जी फ्रेंड्स ट्यूबरक्लोसिस के। ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है, एस्टिग्मेटिज्म किसकी बीमारी बताइएगा। जी किसकी होती है? आंखों की बीमारी होती है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बताइएगा हमारे भोजन में संग्रहात्मक खाद्य पदार्थ कौन सा है? जी बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स, कौन सा है? विटामिन एवं खनिज होते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, एक चुंबकीय क्षेत्र विक्षेपित करता है, एक चुंबकीय क्षेत्र किसमें विक्षेपित करता है बताइएगा। जी फ्रेंड्स बिल्कुल देखिएगा, अल्फा एवं बीटा कण में विक्षेपित करता है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कौन सा विटामिन जो है घाव भरने में सहायक होता है बताइएगा। जी कौन सा है? विटामिन सी यहाँ पे सही हो जाएगा फ्रेंड्स, विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है। ऑप्शन डी जिन्होंने चूज किया बिल्कुल सही आ रहा है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से किसकी वेधन क्षमता सबसे अधिक है बताइएगा। जी किसकी है? गामा किरणों की। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सूर्य में ऊर्जा किस प्रक्रिया में पैदा होती है बताइएगा। जी किसमें होती है? हाइड्रोजन का संलयन। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है बताइएगा। जी किस पर है? अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया पर आधारित है हाइड्रोजन बम। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो एक जलवाहित रोग बताइएगा। जलवाहित रोग कौन सा है? जी कौन सा है? दस्त। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ग्लूकोमा मानव शरीर के किस अंग की बीमारी है? ग्लूकोमा मानव शरीर के किस अंग की बीमारी है बताइएगा। जी किसकी है? आंखों की बीमारी होती है। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है, बताइएगा कहाँ पर रहता है? जी बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पर रहता है? यकृत में रहता है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, यकृत के अंदर विटामिन ए जो है संचित रहता है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, शरीर के किस अंग में समस्या होने पर डायलिसिस दी जाती है बताइएगा। जी बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? वृक्क या किडनी। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, वायुमंडलीय दाब को मापने में आवश्यक यंत्र कौन सा बताइएगा। जी कौन सा है? बिल्कुल बैरोमीटर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, परमाणु में नाभिक परिवर्तनों के फलस्वरूप तरंग या किरणें कौन सी है बताइएगा। सभी बताएंगे जी कौन सी है? गामा किरणें। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, यूरेनियम 235 नाभिक में है। जी क्या होते हैं बताइएगा यूरेनियम 235 में। जी बिल्कुल देखिएगा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या जो है 235 होती है यूरेनियम 235 के नाभिक में। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, प्रतिध्वनि मूल ध्वनि से अलग तब सुनाई पड़ती है जबकि ध्वनि स्रोत व परावर्तक सतह के मध्य न्यूनतम अंतराल कितना होगा बताइएगा। जी कितना होगा? 17 मीटर होगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा, 17 मीटर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, समुद्र में डूबी वस्तुओं का पता लगाने हेतु प्रयुक्त उपकरण कौन सा है बताइएगा। जी कौन सा है? सोनार होता है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा, सोनार के द्वारा समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बताइएगा कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन करती है बताइएगा। जी कौन सी करती है? देखिएगा विद्युत मोटर करती है दोस्तों। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, किस ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है बताइएगा। जी किसको कहा जाता है? जी मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, उस ग्रह का नाम बताइए जिसमें सूर्य पश्चिम में उदय होता है। जी बताइएगा कौन सा है? जी देखिएगा फ्रेंड्स, वेरी गुड, शुक्र ग्रह जो है यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का साधन क्या है? कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का साधन क्या है? चलिए देखिएगा डायनेमो यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट देखिएगा फ्रेंड्स, बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस के कारण नहीं होती है बताइएगा। ऐसी कौन सी बीमारी है जो वायरस के कारण नहीं होती है? चलिए देखिएगा जी फ्रेंड्स, टाइफाइड। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, देखिएगा फ्रेंड्स, एक प्रकाश उत्सर्जित डायोड बनाया जा सकता है किससे, बताइएगा जी, किसके द्वारा? जर्मेनियम से बनाया जाता है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सिलिकॉन और जर्मेनियम अर्धचालक हैं। सिलिकॉन और जर्मेनियम किसके अर्धचालक है बताइएगा जी, किसके हैं? ट्राईवैलेंट है दोस्तों। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, त्वरित ऊर्जा पाने के लिए एक एथलीट को क्या लेना चाहिए बताइएगा जी, क्या लेना चाहिए? वेरी गुड, देखिएगा फ्रेंड्स जी, मकई सॉरी कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सूर्य की रोशनी से हम प्राप्त करते हैं, सूर्य की रोशनी से हम क्या प्राप्त करते हैं बताइएगा जी, बिल्कुल देखिएगा, विटामिन डी प्राप्त करते हैं दोस्तों सूर्य की रोशनी से। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स विटामिन डी जो है ये मछली के यकृत के तेल से भी प्राप्त किया जाता है, मछली के यकृत के तेल से भी हम विटामिन डी को प्राप्त कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है बताइएगा। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? चलिए देखिएगा, डायबिटीज है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, दूध का घनत्व निम्न उपकरण के द्वारा मापा जाता है। दूध का घनत्व किसके द्वारा मापा जाता है? चलिए देखिएगा जी, लैक्टोमीटर के द्वारा। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सिस्मोग्राफ से क्या मापा जाता है बताइएगा। सिस्मोग्राफ के द्वारा क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता को। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? जी क्या कहा जाता है? बिल्कुल देखिएगा, एक्टिवोमीटर कहा जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था बताइएगा जी, बिल्कुल देखिएगा, रोएंटजन के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पे भी सही हो जाएगा, रोएंटजन। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, रिएक्टर स्केल निम्नलिखित की तीव्रता का नापता है। रिएक्टर स्केल के द्वारा क्या मापा जाता है बताइएगा जी, बिल्कुल देखिएगा, भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, रिएक्टर स्केल के द्वारा भूकंप को मापा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं बताइएगा। खाद्य ऊर्जा को किस इकाई में? चलिए देखिएगा, कैलोरी में। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सर सी वी रमन को उनके डॉट डॉट कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। बताइएगा, सर सी वी रमन को किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? जी बिल्कुल देखिएगा, प्रकाश की प्रकरण के आधार पर सर सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? टेलीविजन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? चलिए देखिएगा, जे एल बेयर्ड के द्वारा। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बताइएगा फ्रेंड्स, रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? चलिए देखिएगा जी फ्रेंड्स, जहाज़ों, वायुयानों आदि को ढूंढने एवं उनके मार्ग निर्देशन के लिए रडार का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी जो है आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, लैक्टोमीटर एक प्रकार का है। लैक्टोमीटर एक प्रकार का क्या है बताइएगा जी, क्या है? हाइड्रोमीटर। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, बताइएगा डायबिटीज बीमारी शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है, वह कौन सा है? डायबिटीज जिस अंग को प्रभावित करती है, शरीर के जिस अंग को प्रभावित करती है, वह बीमारी कौन सी है बताइएगा जी, कौन सा अंग है? चलिए देखिएगा जी फ्रेंड्स, पेंक्रियाज यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन ए। दोस्तों ये था आज के हमारे टॉप फोर्टी क्वेश्चन जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अपने एग्जाम की यहाँ पर अच्छे से तैयारी कर सकें। दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। हम आप लोगों के लिए डेली यहाँ पर दो Live Class gs के लेकर आते हैं और एक क्लास जो है general awareness के लेकर आते हैं। अगर आप अपने एग्जाम को 2019 में अच्छे स्कोर के साथ क्रैक करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि हम जो भी क्लास लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे और सबसे पहले आप लोग जो है इन टेस्टों का फायदा उठा सकें। चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, have a nice day, good bye.